प्रणाम बच्चों, आज की कक्षा में आप सभी का स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम बात करेंगे पाठ सात में कारक की। आइए कारक के बारे में इस उदाहरण द्वारा पढ़ते हैं। बच्चों, एक शब्द को दूसरे शब्द से जोड़ने के लिए कारक का प्रयोग किया जाता है। यदि किसी भी शब्द को बीच से हटा दिया जाए तो वाक्य में अपूर्णता व्याप्त हो जाती है। अतः वाक्य संरचना को पूर्ण करने के लिए कारक का होना अत्यंत आवश्यक है। उदाहरण देखिए, सुमित ने रेलगाड़ी से गर्मी की छुट्टियों में यात्रा की। यहाँ पर ने से की में यह संज्ञा और क्रिया शब्दों को आपस में जोड़ रहे हैं, वाक्य में पकड़ के रख रहे हैं, तो इन्हें क्या कहते हैं? कारक शब्द। वे शब्द जिनके द्वारा संज्ञा या सर्वनाम का क्रिया के साथ संबंध स्पष्ट होता है वह कारक कहलाते हैं। अब कारक के कितने भेद हैं बच्चों? कर्ता, कर्म, करण, संप्रदान, अपादान, संबंध, अधिकरण और संबोधन। आइए इनके बारे में हम उदाहरणों के साथ पढ़ते हैं। कर्ता कारक, नॉमिनेटिव केस। किसी भी वाक्य में कार्य करने वाले को कर्ता कारक कहते हैं। कर्ता का तात्पर्य है काम को करने वाला, जिसके द्वारा क्रिया की जाती है। कर्ता कारक का परसर्ग ने है, जैसे सचिन ने क्रिकेट खेला है। कर्म कारक, ऑब्जेक्टिव केस। वाक्य में कर्ता का प्रभाव जिस पर सबसे अधिक पड़ता है उसे कर्म कारक कहते हैं। कर्म कारक का परसर्ग को है, जैसे कृष्ण ने कंस को मार डाला। कर्ण कारक, इंस्ट्रूमेंटल केस। वाक्य में कर्ता जिसके द्वारा कोई कार्य करता है उसे कर्ण कारक कहते हैं। इसका परसर्ग से है, जैसे आज राधिका अपनी कार से स्कूल आई थी। संप्रदान कारक, डेटिव केस। कर्ता जिसके लिए कार्य करे उसे संप्रदान कारक कहते हैं। इसका परसर्ग के लिए है, जैसे रमेश रश्मि के लिए गिफ्ट लाया। अपादान कारक, एब्लेटिव केस। जिसमें कर्ता का किसी वस्तु से अलग होना पाया जाता है उसे अपादान कारक कहते हैं। अपादान कारक का परसर्ग से है, जैसे मीरा ने पेंसिल बॉक्स से पेंसिल निकाली।
संबंध कारक पोजेसिव केस। जिन शब्दों द्वारा किसी व्यक्ति या वस्तु का किसी दूसरी व्यक्ति या वस्तु से संबंध स्थापित हो, वहां उसे संबंध कारक कहते हैं। संबंध कारक का परसर्ग का, की, के है, जैसे यह मेरी बहन का बैग है। अधिकरण कारक लोकेटिव केस। जिस संज्ञा रूप से कार्य के आधार, स्थान या समय का पता चलता है, उसे अधिकरण कारक कहते हैं। अधिकरण कारक का परसर्ग में, पर है, जैसे चिड़िया घोंसले में है। संबोधन कारक वोकेटिव केस। जिस संज्ञा रूप से किसी को पुकारने या संबोधित करने का पता चलता है, उसे संबोधन कारक कहते हैं। संबोधन कारक का परसर्ग हे, हो, रे, अरे है, जैसे छात्रों पीटी व्यायाम के लिए तैयार हो जाओ। तो बच्चों, हमने कारक के कैसे चिन्ह पढ़े हैं, आइए देखते हैं। कर्ता कारक प्रथमा विभक्ति ने, प्रयोग आलोक ने पतंग उड़ाया। कर्म कारक द्वितीय विभक्ति चिन्ह को, उमेश को पुस्तक दो। कर्ण कारक तृतीय विभक्ति से, जिसका उपयोग होता है सहयोग के अर्थ में। सौम्या ने मशीन से कढ़ाई की। संप्रदान विभक्ति चतुर्थी चिन्ह है के लिए, माँ ने बच्चों के लिए नाश्ता बनाया। अपादान विभक्ति है पंचमी, इसका चिन्ह है से, अलग होने के अर्थ में। माली पौधों से फूल तोड़ता है। संबंध कारक विभक्ति षष्ठी, इसके चिन्ह है का, की, के, रा, री, रे। यह मेरी बहन का घर है। अधिकरण सप्तमी में पर, बतख पानी पर तैरती है। संबोधन विभक्ति संबोधन हे, हो, रे, अरे, हे प्रभु मेरी रक्षा करो। तो बच्चों, यह थे कारक, कारक की विभक्ति और उसके चिन्ह। हमने आपसे विस्तार में इस पाठ में कारक के प्रयोग के बारे में चर्चा की है। आशा करते हैं आपको बहुत अच्छे से यह पाठ समझ में आया होगा। धन्यवाद।